नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल में। दोस्तों अभी हम बात कर रहे हैं मिलिट्री इंजीनियर सर्विस का जो ऑनलाइन फॉर्म आया है, इस फॉर्म को हमें कैसे भरना है। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पूरी जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप कि इस फॉर्म को हमें कैसे भरना है, ताकि आपको फॉर्म भरते समय कोई दिक्कत परेशानी ना आए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं अपने नए दोस्तों से कहना चाहूँगा, जो लोग इस चैनल पे नए आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और हर एक ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों ये हम आ गए हैं इसके ऑफिशियल साइट पे मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज का। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है पोस्ट डिटेल। पोस्ट डिटेल में आप यहाँ पर जाकर चयन कर सकते हैं। चयन करने के बाद उसके बाद लिखा हुआ है स्पेसिफाई रिटन एग्ज़ाम सेंटर। आप एग्ज़ाम कहाँ देना चाहते हैं उसको आप लोग को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे तीन सेंटर को आपको चयन करना है। तो दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट चॉइस में आप लोग, सेकंड चॉइस में, थर्ड चॉइस में इसे आप अपने अनुसार अलग-अलग शहरों में चयन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है स्पेसिफाई कमांड प्रेफरेंस। तो दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है you have to select six different command preference, E C, W C, N C, S C, C C, S W C. तो दोस्तों इसे आप लोग अपने अनुसार, अपने सुविधा के अनुसार इसे चयन कर लीजिए। चयन करने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है पर्सनल डिटेल। पर्सनल डिटेल में आपको अपना, अपना नाम लिखना है यहाँ पे पहला वाला में। उसके बाद दोस्तों फादर नेम में आपको अपने पिताजी का नाम लिखना है। फादर नेम लिखने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है मदर नेम। मदर नेम में आपको अपना माताजी का नाम लिखना है। माताजी का नाम लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछ रहा है क्या आपके पास आधार कार्ड है। अगर है, देना चाहते हैं जानकारी तो हाँ पे क्लिक कर दीजिए, यस पे, अन्यथा आप नो पे क्लिक कर दीजिए। अगर आप यस पे क्लिक करते हैं तो आपको आधार नंबर देना होगा। तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर लिख लीजिए। लिखने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है जेंडर। जेंडर में आप अपना अपने अनुसार इसे चयन कर सकते हैं। चयन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है वैवाहिक स्थिति। यहाँ पे आप चयन कर लीजिए, आप शादीशुदा हैं या अविवाहित हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप शादीशुदा हैं तो यहाँ पे आपको लिखना है अपना जीवन साथी का नाम। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपना जीवन साथी का नाम लिख लीजिए। इसके बाद दोस्तों दिया हुआ है नीचे राष्ट्रीयता। राष्ट्रीयता में आप लोग अपना राष्ट्रीयता को चयन कर लीजिए। राष्ट्रीयता को चयन करने के बाद दोस्तों दिया हुआ है पहचान प्रमाण का प्रकार। तो यहाँ पे आपको अपना आईडी प्रूफ का प्रमाण देना है तो उसे आप अपने अनुसार इसे चयन कर सकते हैं। चयन करने के बाद दोस्तों आपको देना है यहाँ पे आईडी प्रूफ नंबर, तो यहाँ पे आप अपना आईडी प्रूफ नंबर को दे सकते हैं। दोस्तों उसके बाद दिया हुआ आइडेंटिफिकेशन मार्क, तो यहाँ पे आपको दो पहचान चिन्ह आपको यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ पे आप अपना दो शरीर का पहचान चिन्ह यहाँ पे दे सकते हैं। देने के बाद दोस्तों आपसे पूछ रहा है क्या उम्र में छूट चाहिए। अगर आपको उम्र में छूट चाहिए कैटेगरी के अनुसार तो यस पे क्लिक करके आप यहाँ पे बता सकते हैं। दोस्तों उसके नीचे दिया हुआ है रिजर्वेशन कैटेगरी। रिजर्वेशन कैटेगरी में आपको चयन करना है, आप जनरल हैं, O B S, O B C हैं, ई डब्ल्यू एस हैं कि एस सी हैं कि एस टी हैं। दोस्तों इसे आप लोग अपने अनुसार चयन कर लीजिए। उसके बाद आपसे पूछ रहा है क्या आप पी एच कैंडिडेट हैं, अगर हैं तो यस पे क्लिक कीजिए, अन्यथा नो पे क्लिक कर लीजिए। दोस्तों उसके बाद पूछ रहा है will you use a scribe, क्या आप एक स्क्राइब का प्रयोग करेंगे। तो दोस्तों अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तभी आपको इसकी ज़रूरत है, अन्यथा आप नो पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे दोस्तों नीचे लिखा हुआ है are you a ex man service, तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, तो यहाँ पे आप इसे अपने अनुसार चयन कर लीजिए। दोस्तों उसके बाद पूछ रहा है क्या आप पहले से ही नियमित आधार पर केंद्र सरकार के अधिकारी या कर्मचारी हैं, अगर आप हैं तो इसे यस पे क्लिक कीजिए, अन्यथा आप नो पे क्लिक कीजिए। अगर आप थे तो यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस बताना है कि कितना साल, कितना महीना और कितना दिन आपने वहाँ पे था। दोस्तों उसके बाद दिया हुआ है डू यू, क्या आप किसी भी अन्य देश या अशांत क्षेत्र के साथ शत्रुता के दौरान ऑपरेशन में अक्षम होने के कारण सेवानिवृत्त कर दिए गए हैं और आप डिफेंस पर्सन विकलांगता के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ हाँ या ना में सवाल देना है, इसको आप लोग पढ़कर अपने अनुसार बारी बारी से यस और नो में जवाब दे दीजिए। दोस्तों नीचे देखते हैं लिखा हुआ है मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर में आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर लिखने के बाद दोस्तों आपसे फिर से बोल रहा है मोबाइल नंबर पुष्टि करें, तो यहाँ पे आपको कंफर्म करना है, तो आप फिर से अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे लिख सकते हैं। लिखने के बाद दोस्तों दिया हुआ है ईमेल आईडी। ईमेल आईडी में आप लोग अपना अपना ईमेल आईडी को यहाँ पे डाल दीजिए। ईमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है कंफर्म ईमेल आईडी, तो कंफर्म ईमेल आईडी में भी आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों नीचे लिखा हुआ है डेट ऑफ बर्थ, तो इसमें आप लोग अपना जन्म तिथि को चयन कर लीजिए। जन्म तिथि चयन करने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे आपको अपना पता लिखना है। पता लिखने के बाद आपको अपना राज्य का चयन करना है। राज्य चयन करने के बाद दोस्तों आपको अपने ज़िला का चयन करना है।
जिला चयन करने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है पिन कोड, पिन कोड में आपको अपना पिन कोड लिखना है। दोस्तों अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे आपको बस कर देना है केवल टिक। टिक कर दीजिएगा तो ये सारा फिल हो जाएगा। अगर आपका सेम नहीं है तो वैसे ही करके आपको पता लिखना है। पता लिखने के बाद राज्य को चयन करना है। राज्य चयन करने के बाद जिला को चयन करना है और जिला के बाद आपको अपना पिन कोड लिखना है। दोस्तों पिन कोड लिखने के बाद नीचे आ जाते हैं तो लिखा हुआ है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पे अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल देना है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं लिखा हुआ है टेंथ, तो टेंथ में आपको मैट्रिक का विवरण देना है, ट्वेल्थ में आपको इंटर का विवरण देना है और क्वालिफिकेशन जो है उसमें आपको अपना योग्यता बताना है। तो दोस्तों देखिए पहला वाला टेंथ में हम लोग देखते हैं तो परीक्षा का नाम तो आप यहाँ पे लिख लीजिए अपने अनुसार। फिर उसके बाद किस बोर्ड, विश्वविद्यालय या किस संस्थान से आप दिए थे, तो यहाँ पे बेसिकली आप अपना बोर्ड का चयन कर लीजिए किस बोर्ड से आप टेंथ का एग्ज़ाम दिए थे। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछ रहा है कि किस साल में आप पास हुए थे, उस साल को यहाँ पे चयन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछ रहा है आपका परसेंटेज, कितना परसेंटेज मार्क्स आप लेके आए थे। दोस्तों उसके बाद पूछ रहा है आपका सर्टिफिकेट नंबर, सर्टिफिकेट नंबर आपका बोर्ड का मार्कशीट का यहाँ पे लिखना है। लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेल्थ का, तो ट्वेल्थ में भी आपको वैसे ही भरना है सेम टू सेम। उसके बाद और अदर क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं, चयन कर सकते हैं। डिप्लोमा आपने किया है तो यहाँ पे आप चयन कर सकते हैं। चयन करके दोस्तों बारी बारी से वैसे ही हम जैसे बताएं वैसे ही आपको करना है। करने के बाद दोस्तों आपको नीचे देख सकते हैं वर्क एक्सपीरियंस। वर्क एक्सपीरियंस में दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है किस संगठन का नाम जहाँ आप काम करते थे, संस्थान का नाम। उसके बाद दोस्तों कब से कब तक आपने वहाँ पे काम किया वो आपको चयन करना है। फिर उसके बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है nature of duties. Nature of duties में आपको किस प्रकार का काम था वहाँ पे उसको आपको लिखना है। दोस्तों और भी अगर एक्सपीरियंस है आपके पास तो यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं, अन्यथा नीचे हम लोग आते हैं तो नीचे यहाँ पे दिया हुआ है हाँ या ना में सवाल, तो यहाँ पे हम आपके लिए पढ़ते हैं। लिखा हुआ है क्या आपके पास ऑटो क्रेड जेरोक्स प्रिंटिंग और लेमिनेशन मशीन के संचालन में एक वर्ष का अनुभव है? तो ये आप यस और नो में अपने अनुसार जवाब दे दीजिए। फिर आपसे पूछ रहा है यहाँ पे दूसरा सवाल, वैसे ही तीन चार सवाल देख सकते हैं हम लोग, लिखा हुआ है यस और नो में जवाब देने के लिए, इसको आप लोग पढ़ के अपने अनुसार जवाब दे दीजिए। उसके बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है डिक्लेरेशन, तो डिक्लेरेशन में आपको करना है एक नंबर के बगल में टिक।
टिक करने के बाद दोस्तों नीचे आना है, नीचे आपको दिया हुआ है प्लेस, जिस जगह से आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पे अपना डाल लीजिए। उसके बाद आपको दिया हुआ है कैप्चा, कैप्चा को आपको सावधानी पूर्वक भर लेना है। भरने के बाद दोस्तों आपको करना है सेव एंड एडिट पे क्लिक। दोस्तों जैसे ही आप लोग सेव एंड एडिट पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने आ जाएगा फिर से डिक्लेरेशन। तो डिक्लेरेशन में आपको यहाँ पे एक नंबर के बगल में टिक कर देना है। टिक करने के बाद दोस्तों स्थान का नाम लिखना है। स्थान का नाम लिखने के बाद कंफर्म एंड फाइनल सबमिट पे क्लिक करना है। दोस्तों कंफर्म एंड फाइनल सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आ जाएगा your online initial registration done successfully. आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो गया और रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जो आप रजिस्टर्ड किए थे उस पर भेजा गया है। तो दोस्तों अब करना है आपको अपना यहाँ पे देख सकते हैं लिंक के नीचे न्यू रजिस्ट्रेशन, तो रजिस्ट्रेशन आपने कर लिया। उसके बाद दिया हुआ है लॉगिन रजिस्टर्ड यूज़र। तो दोस्तों लॉगिन रजिस्टर्ड यूज़र पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के लिए। तो यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल या ईमेल पे आया है उसको आप लोग को यहाँ डाल लेना है। डालने के बाद दोस्तों आपको नीचे पासवर्ड पे आपको पासवर्ड को लिख लेना है। पासवर्ड लिखने के बाद आपको करना है लॉगिन पे क्लिक। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा दोस्तों आपके सामने आ जाएगा फ़ोटो अपलोड करने के लिए। तो यहाँ पे आपको रिसेंट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो को अपलोड करना है, जिसका जो केबी रहेगा 40 केबी से लेके 50 केबी तक, फाइल साइज़ जो रहेगा जेपीजी फॉर्मेट में, और फ़ोटो आपका तीन महीना से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। वहाँ पे आपको फ़ोटो में नीचे डेट, मंथ और ईयर आपका लिखवाना है, तो उसको आप लोग लिखवा कर और इस फ़ोटो को आप लोग अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे दिया हुआ है फ़ोटो कैप्चर की तिथि, तो जिस दिन आप फ़ोटो खिंचवाए हैं उस फ़ोटो को आप लोग को यहाँ पे डालना है। दोस्तों डालने के बाद नीचे दिया हुआ है अपलोड सिग्नेचर, तो सिग्नेचर में आपको 20 से 25 के बी तक सिग्नेचर का फाइल होना चाहिए, ये भी जेपीजी फॉर्मेट में, तो इसको आप लोग सेलेक्ट करके सिग्नेचर को भी डाल सकते हैं। फिर दोस्तों आपसे पूछ रहा है अपलोड रिसेंट आईडी प्रूफ, तो आईडी प्रूफ में आपको अपना पैन कार्ड यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप लोग अपना कोई भी आईडी प्रूफ यहाँ पे डाल सकते हैं, जिसका साइज जो रहेगा 400 से 500 के बी तक रहेगा। इसको अपलोड करने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है जाति प्रमाण पत्र अपलोड करने के लिए, तो यहाँ पे आपको जाति प्रमाण पत्र अपलोड करना है। तो दोस्तों ये भी जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा 400 से 500 के बी तक, तो इसको आप लोग को अपलोड कर लेना है। अपलोड करने के बाद नीचे आइएगा तो आपको करना है टेंथ का मार्कशीट अपलोड। तो यहाँ पे आप अपना टेंथ का मार्कशीट को अपलोड कर सकते हैं। मार्कशीट को यहाँ पे अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में, ये भी 400 से 500 के बी तक रहेगा। दोस्तों उसको अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड करना है क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट। तो यहाँ पे आप अपना ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे आइएगा तो आपको यहाँ पे लिखा है अपलोड, तो अपलोड पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों अपलोड पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा लिखा हुआ पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों आपका नाम, रिजर्वेशन कैटेगरी और पेमेंट मोड और रजिस्ट्रेशन फ़ी। तो प्रोसेस ऑनलाइन पेमेंट पे हमें क्लिक कर देना है। प्रोसेस ऑनलाइन पेमेंट पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने आ जाएगा वेरियस पेमेंट मोड। तो यहाँ से आप अपने अनुसार इसे, सुविधा के अनुसार इसे चयन कर सकते हैं। चयन करने के बाद दोस्तों आपको करना है पे पे क्लिक। पेमेंट पे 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 क्लिक कीजिएगा तो आपका पेमेंट ऐसे करके सक्सेसफुली हो जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको सामने आ जाएगा आपका फॉर्म। तो यहाँ पे आप लोग अपना फॉर्म को प्रिंट ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपका फॉर्म। तो दोस्तों यहाँ पे नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो भी आपने डाटा को भरा था उसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों लिखा हुआ है step three print registration slip. तो यहाँ पे आपको कर लेना है क्लिक। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका फॉर्म सक्सेसफुली प्रिंट हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे करके हम लोग ने अभी देखा कि कैसे इस फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप हमें भरना है। मिलिट्री इंजीनियर सर्विस का जो ऑनलाइन फॉर्म आया था हमने सिखाया स्टेप बाय स्टेप कि इस फॉर्म को कैसे भरेंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, हर एक ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।